Hello everyone, welcomes you all in online class of Adarsh Senior Secondary School. So आज हम हमारा एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये हमारा टेंथ चैप्टर है जो आज हम करने जा रहे हैं। और the name of the chapter is the water water the elixir of life. तो एलिक्सर का मतलब क्या होता है? अमृत, ठीक है, अमृत। ओके, सो स्टार्ट करते हैं बच्चे हमारा chapter. <clears throat> There is hardly any activity that can be carried on without water. कहते हैं ज़िंदगी में जो हार्डली ही, बहुत मुश्किल से ही कोई ऐसी एक्टिविटी होती होगी जो बिना पानी के संभव है। In our daily life we need water for drinking, for washing and bathing है। कहते हैं हमारी जो डेली लाइफ है, हमें जो डेली Water है वो चाहिए होता है, पीने के लिए चाहिए होता है, वॉशिंग कुछ धोने के लिए चाहिए होता है, बाथिंग नहाने के लिए चाहिए होता है। We need water for the irrigation and for power generation. कहते हैं हमें जनरेशन का मतलब क्या होता है, प्रोडक्शन करने के लिए हमें पानी चाहिए होता है। और इरिगेशन, इरिगेशन का मतलब क्या होता है, खेतों को, खेतों की सिंचाई करने के लिए हमें पानी चाहिए होता है। We need water to cook, हमें खाना बनाने के लिए भी पानी चाहिए होता है। Even the clothes we wear and the house we live in, uh, in cannot be made without water. कहते हैं हम जिस घर में रह रहे हैं, हम जो कपड़े पहन रहे हैं वो भी पानी के बिना नहीं रह सकते हैं। The paper this book is printed on can't be made without water. कहते हैं ये जो पेपर देख रहे हो आप लोग, जिस पे आप लोग चैप्टर रीडिंग कर रहे हो, ये जो पेपर बना हुआ है ये भी बिना पानी की मदद से नहीं बन सकता है। And it is not human being alone who need water to live. और कहते हैं सिर्फ एक इंसान ही ऐसा जीव नहीं है जिसको जीने के लिए पानी की आवश्यकता है। Animals and plants also need water to live. In fact nothing on this earth can live without water. कहते हैं एनिमल्स को और प्लांट्स को भी जीवित रहने के लिए पानी की ज़रूरत होती है। कहते हैं धरती पर ऐसी कोई भी चीज़ वस्तु नहीं है जो बिना पानी के रह सके। Water is a free gift of nature. कहते हैं पानी एक कुदरत की तरफ से हमारे लिए एक फ्री गिफ्ट है। But there is is a saying we never know those worth of water till the well is dry. कहते हैं लेकिन एक जो चीज़ है वो हमारे लिए जानना ज़रूरी है और जो कही जाती है नॉर्मली कि हमें चीज़ की जो वैल्यू है वो तभी पता चलती है जब हमारे पास वो चीज़ नहीं होती है। We don't value the things we get free in our life. कहते हैं हमारी ज़िंदगी में जो हमें चीज़ें आसानी से मिल जाती है हमें उनकी कद्र नहीं होती। We realise the values only when we don't get them. कहते हैं हमें उस चीज़ की वैल्यू सिर्फ तभी पता चलती है जब चीज़ वो हमारे पास नहीं होती है।
Think of a thirsty person in a desert, a drop of water to him a worth more than a sack of gold. कहते हैं एक डेजर्ट में, एक मरुस्थल में जहाँ पानी की बहुत ज़्यादा कमी होती है, सपोज़ कीजिए वहाँ एक प्यासा व्यक्ति है, एक जगह उसके लिए पानी का गिलास रखा जाए और एक जगह उसके लिए सोना रखा जाए, तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेगा वो अपनी बेसिक जो नेसेसिटी है वाटर उसको उठाएगा या सैक, सैक का यहाँ से मतलब है या सोने की गठली को उठाएगा, एक बोरी को उठाएगा। तो द आंसर इज़ वो सबसे पहले अपनी जो नेसेसिटी है, क्योंकि पानी के बिना वो जब वो जीवित ही नहीं रह पाएगा तो वो उस बोरी का करेगा क्या, राइट right? तो उस गोल्ड, उस सोने का वो करेगा क्या। But we never keep this in mind in our life, लेकिन हम हार्डली इन चीज़ों पर कभी भी सोचते हैं, डिस्कशन करते हैं। We keep wasting water in a variety of ways, we leave the taps running uselessly. कहते हैं लेकिन हमें ज़िंदगी में उस चीज़ की कदर नहीं है, पानी की कदर नहीं है, हम टैप्स को, टूटीज़ को ऐसे ही खुला छोड़ देते हैं। We waste too much water for our bathing and washing. कहते हैं हम बाथिंग, नहाने में और कपड़े धोने में बहुत ज़्यादा पानी जो है वेस्ट कर देते हैं। We don't care to fix the taps और पाइप्स दैट आर लीकिंग. कहते हैं फिक्स का यहाँ पर मतलब क्या है कि जब भी कोई चीज़ टूट जाती है या लीक करती है तो उसको क्या करते हैं हम लोग, रिपेयर करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर फिक्स का मतलब है रिपेयर। कहते हैं कभी भी कोई चीज़ टूट जाती है या कोई टैप लीक करती है तो हम हार्डली सोचते हैं उसको रिपेयर करने के बारे में। We waste a huge quantity of water in washing our floors, our cars and bikes, our pots and pans. कहते हैं हम बहुत सारी मात्रा में पानी को बर्बाद करते हैं अपनी कार धोने में, अपने फर्श धोने में, अपनी बाइक्स को धोने में, ठीक है। If we continue with all this very soon a time will come when we shall have no water even to drink. कहते हैं अगर ऐसे ही चलता रहा सो एक वक्त ऐसा ज़रूर आएगा जब हमारे पास पानी पीने तक के लिए भी नहीं होगा। And then imagine what will happen. और तब आप आशा कर सकते हैं, इमेजिन सोच सकते हैं कि तब हमारे साथ क्या होगा, हमारा जीवन कैसा होगा। इसके नेक्स्ट हम रीडिंग कल करेंगे। Okay, have a very good day.